दोस्तों नमस्कार, rajeshsirclasses में आपका स्वागत है। आपके सामने कक्षा बारह यूपी बोर्ड 2023 मनोविज्ञान का पेपर। यह पेपर आपको बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पूरा वीडियो देखिए, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो शुरू करते हैं 2023 मनोविज्ञान पेपर का सलूशन, जो कि बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो देखिए नोट, प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। जैसे आप पेपर पाते हैं, कम से कम 10 मिनट, यहाँ तो 15 मिनट लिखा है, 10 मिनट पेपर को ध्यान से पढ़िए और रणनीति बनाइए कि किस प्रकार लिखें कि हम अधिक से अधिक नंबर पा सकें। सबसे प्रयास यही रहे कि जो प्रश्न अच्छी प्रकार से आता है उसे पहले लिखें, जो नहीं आ रहा उसको छोड़े रखिए, उसको अंत में लिखेगा, लेकिन सब पर बराबर समय देंगे। देखिए निर्देश जो है इसको पढ़ना अति आवश्यक है। प्रश्न संख्या एक बहुविकल्पी है। प्रश्न संख्या दो से छः तक निश्चित उत्तरी है, जिसका उत्तर प्रत्येक एक वाक्य में देना है। प्रश्न संख्या सात से बारह तक अति लघुत्तरीय है, है जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग पच्चीस शब्दों में। प्रश्न संख्या तेरह से अठारह तक लघु उत्तरीय है, जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग पचास शब्दों में, तथा प्रश्न संख्या उन्नीस से इक्कीस तक दीर्घ उत्तरीय है, जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग दो सौ पचास शब्दों में देना है। सभी प्रश्नों के निर्धारित अंक उनके सम्मुख अंकित हैं। कितने नंबर का प्रश्न है सामने उसके लिख दिया गया। यही बात अंग्रेजी में है। और देखिए बहुविकल्पी प्रश्न, multiple choice type question here. निम्नलिखित प्रश्न बहुविकल्पी हैं। प्रश्न के प्रत्येक खंड के उत्तर के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से केवल एक सही है। आपको सही विकल्प अपनी उत्तर पुस्तिका में ठीक-ठीक प्रश्न संख्या डालकर लिखना है। तो प्रश्न संख्या सावधानीपूर्वक डालें। जैसे ये है पहले का क, तो वहाँ लिखिए पहले का क। स्मृति प्रक्रिया का दूसरा चरण, स्मृति प्रक्रिया का दूसरा चरण कौन है? पुनः स्मरण, सीखना, प्रत-, प्रत्यभिज्ञा, धारण। तो स्मृति प्रक्रिया का दूसरा चरण इसमें से धारण है। क्या है? धारण है। अब हम चल रहे हैं पहले प्रश्न के क पर, जो कि बहुविकल्पी ही है, एक नंबर का है। लिखा है ख वाले, व्यक्तित्व के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? व्यक्तित्व के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो देखिए प्रत्येक व्यक्ति का एक अद्वितीय व्यक्तित्व होता है, सही है।
वंशानुक्रम एवं वातावरण दोनों व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, ये भी सही है। वंशानुक्रम यानी माता-पिता से जो मिलता है और जो वातावरण का प्रभाव होता है, दोनों से व्यक्तित्व प्रभावित होता है। व्यक्तित्व व्यक्ति के बाहरी आवरण तक सीमित रहता है, यही गलत है। व्यक्तित्व में आंतरिक एवं दोनों व्यवहार समाहित होते हैं, तो डी इसका ख का ख का तीसरा व्यक्तित्व व्यक्ति के बाहरी आवरण तक सीमित है, यही गलत कथन है। यानी अब हम चलते हैं आपको लेकर के ग पर, निम्नलिखित में से कौन सुनामी से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सुनामी से संबंधित है? तेज हवाएं, अत्यधिक वर्षा, उच्च तापमान, समुद्र के भीतर कंपन। तो इसमें समुद्र के भीतर कंपन सुनामी उसी से उत्पन्न होती है जब समुद्र के भीतर भीतर किसी कारणवश कंपन बहुत तेज़ी से होता है, प्लेटें खिसकती हैं या कुछ होता है तो समुद्र के भीतर कंपन उत्पन्न होता है, उसी कारण सुनामी आती है। तो ये आपका चौथा सही है। व्यक्तित्व को प्रभावित करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक उपयुक्त है? व्यक्तित्व को प्रभावित करने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक उपयुक्त है? वंशानुक्रम, भौतिक वातावरण, सामाजिक वातावरण, इनमें से सभी। तो वंशानुक्रम भी प्रभावित करता, भौतिक वातावरण भी प्रभावित करता, सामाजिक वातावरण भी व्यक्तित्व को प्रभावित करता, अर्थात इसमें से चारों सही है। अगला है, निम्नलिखित में कौन व्यक्ति प्रदूषण का परिणाम हो सकता है? निम्नलिखित में से कौन ध्वनि प्रदूषण का, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन ध्वनि प्रदूषण का परिणाम हो सकता है? बहरापन, अशिक्षा, बेरोजगारी, उच्च आकांक्षा स्तर। तो बहरापन। ये हुआ आपका बहुविकल्पी प्रश्न। और यहाँ पर है आपके सामने अंग्रेजी वर्जन के जो छात्र हैं स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले पेज पर, यानी दूसरे प्रश्न के लिए, शाब्दिक परीक्षण से क्या आशय है? तो शाब्दिक परीक्षण से क्या आशय है, इसका आंसर हम लिख रहे हैं, क्योंकि जो आंसर देना है एक या दो सेंटेंस में देना है। तो देखिए शाब्दिक परीक्षण का क्या आशय है, तो लिखेंगे जब परीक्षार्थी को, जब परीक्षार्थी को शब्दों में दी गई समस्या, शब्दों में दी गई समस्या का समाधान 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 करने की आवश्यकता पड़ती है। जब परीक्षार्थी को शब्दों में दी गई समस्या का समाधान करने की आवश्यकता पड़ती है तो उस तो उस परीक्षण को शाब्दिक परीक्षण कहते हैं। ये इसका आंसर हुआ। अगला है, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाली किन्हीं दो अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम लिखिए। यानी तीसरा है, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले किन्हीं दो अंतःस्रावी ग्रंथियों के नाम। तो देखिए, हाइपो, पहली ग्रंथि का नाम है हाइपोथैलमस, हाइपोथैलमस। दूसरी ग्रंथि है पिट्यूटरी ग्रंथि, हाइपोथैलेमस ग्रंथि और पिट्यूटरी ग्रंथि। ये है तीसरे का आंसर। अब आगे है चौथा, जो कि एक नंबर का है, विस्मरण से आप क्या समझते हैं? विस्मरण से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, जब कोई व्यक्ति, जब कोई व्यक्ति स्मरण किए हुए, स्मरण किए हुए बातों को, बातों को चेतन में लाने में, चेतन में लाने में, चेतन में लाने में असमर्थ, असमर्थ हो जाता है, हो जाता है तो उसे, हो जाता है तो उसे विस्मरण कहते हैं, उसे विस्मरण कहते हैं। ये हुआ आपका चौथे का आंसर। पांचवा है आपका स्किनर द्वारा प्रतिपादित सीखने के सिद्धांत का नाम लिखिए। तो इसका नाम है क्रिया। स्किनर द्वारा प्रतिपादित सीखने का जो सिद्धांत है क्रिया प्रसूत, क्रिया प्रसूत अनुकूलन, अनुकूलन सिद्धांत, ठीक है। और इसी में छठवां आपका है भीड़ से क्या आशय है। भीड़, तो देखिए भीड़ ऐसे, भीड़ ऐसे व्यक्तियों के समूह को कहा जाता है, समूह को कहा जाता है जो कुछ, जो कुछ सामान्य वस्तुओं, जो कुछ सामान्य वस्तुओं या घटनाओं पर ध्यान देते हैं, पर ध्यान, पर ध्यान देते हैं, पर ध्यान देते हैं, ये भीड़ इसी को कहते हैं। ते हुआ एक एक नंबर के प्रश्न। अब देखिए अति लघुत्तरीय प्रश्न चार चार नंबर के। भारत में धर्मवाद के कोई दो दुष्परिणाम के कोई दो दुष्परिणाम समझाइए, चार नंबर है। व्यक्तिगत एवं सामूहिक बुद्धि परीक्षणों के मध्य अंतर स्पष्ट कीजिए, चार नंबर। अर्जित निःसहायता से आप क्या समझते हैं, चार नंबर ये भी है। इन प्रश्नों को तैयार रखिए। सीखने का स्थानांतरण कितने प्रकार का होता है स्पष्ट कीजिए। तो ये प्रश्न आपको न्यूरॉन की संरचना का संक्षेप में वर्णन कीजिए, ये हमारे चैनल पर उपलब्ध है। व्यवहार के दैहिक, दैहिक आधार से आप क्या समझते हैं, इन प्रश्नों को तैयार रखिए। 2024 बोर्ड एग्जाम में आने वाले प्रश्न हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। सीखने की संकलित तथा वितरित विधि की व्याख्या कीजिए। व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले जैविक कारकों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। दर्पण लेखन संबंधी प्रयोग का निष्कर्ष सहित वर्णन कीजिए। पूर्वाग्रह को दूर करने के उपाय बताइए। ते हुए आपके महत्वपूर्ण प्रश्न। अब हम लेकर चल रहे हैं आपको अंतिम पेज पर। छठा नंबर के प्रश्न है, किन्हीं किसी अंतर्मुखी बहिर्मुखी परीक्षण के प्रयोग का वर्णन कीजिए, छह नंबर। ये अठारहवां देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तैयार रखिए, यही प्रश्न आएंगे।
अब यहाँ उन्नीस से कोई दस नंबर का है, या तो यह या तो यह करना होगा। उन्नीसवां का अंग्रेजी और यहाँ बीस है, ये या तो ये स्क्रीनशॉट लेकर तैयार करिए इन प्रश्नों को, ये या तो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नमस्कार।